हलो सर अंगल आप ये क्या लेकि घूम रहे हैं मतलब क्या है कुछ बढ़ाएंगे इसके बारे में मैं ये चांथा हूँ आप लोग जागरु को ये गोटाले आज से शुरू नहीं है 1948 से हैं मैं दो बार इसके पीछे जेल गया हूँ मैं हूँ हरी शंकर शर्मा आई आई टी बॉंबे फस्ट बेच ग्रेजुएट 1963 एम टेक फ्रों इंपिरियल कॉलेज लंडन डिटाइट फ्रों भारत हैवी इलेक्रिकल्स मैं चाहता हूँ आप लोग जागरुप हो आने वाले समय का आपको ध्यान नहीं है दर्ती गरम हो रही है मनुष जीवन इस दर्ती पे सिर्फ सौ साल बचा है कोई मेरी बाद सुनना नहीं चाहता प्रकृति को दस लाग साल लगे थे वायू मंडल में सीयो टू का लेवल टू हंड़ेट पीपीम करने में मनुष ने सो साल में 420 कर दिया है आदा डिग्री टेंपरेचर बढ़ा है अमरीका में साइकलोन आ रहे है चाहिना में बरसात हो रही है साउथ अफरीका में तीन साल से बरसात नहीं हुए है जो खिलाडी साउथ अफरीका खेलने गहे थे उनकों का बहिया दो मिनट में बाहर आ जा टॉइलेट से पानी नहीं है आपको कुछ पता नहीं है क्या होने वाला है अब आप यह सब लिस्स लेकर घूम रहे हैं जैसे कि इसके लिखाव है लिस्स अफ़ नाव स्काम और भी बहुत सारे हैं सर्मेरा भारत मान घुटालों में भारते नागरिक परिशान सुटंत भारत उजागर हुए घुटाले की सूची अब अब लास किया है उनकल अब लोग जब तक जवान लोग ज़ागरूप नहीं होगे नया भारत क्या है नया भारत नहीं जनरेशन है आप लोग आगे बढ़ोगे देश आगे बढ़ेगा ये लैंड बिल्डिंग तो नया भारत नहीं हो सकता हम हर चीज में सबसे पीछे क्यों है मैं सवाल पूछना चाहता हूँ कैंसर की चार स्टेज होती है मेरे देश में 90 परसेंट रास्ट स्टेज में क्यों डिटेक्ट होते हैं कोई जवाब नहीं देता आप सुप्रिम कोर्ट का आउडर उठाओ सुप्रिम कोर्ट ने आउडर पास करके बीए सन्यल की टावर गिरवाई ये ग्वालियर में किवारी जी को रेडियेशन से कैंसर हो गया मैंने पिन लगा ये सुप्रिम कोर्ट में उनके पास जाता हूँ टावर वालों के पास दस चोटी टावर लगाने हैं अरे सर्माजी दस टावर तीस सिक्योर्टी वाले तीस ओपरेटर जस चैनलेटर सबकी छुट्टी करके एक टावर लगा आप लोग हजार गुना रेड जो कि एक डूरी कहो रहे हैं एक लाओ का रहने वाला उल्टा प्रदेश का लेश के लगा रहे हैं और अंकल आपको यहां का कुछ आईडिया है यह पूरा आईडिया है मैं यह पदा ना चाहता हूं कि इनोंने ब्रष्टा चार करको पेपर लीग कर दिया पैसे लेके जिन्होंने पैसे दिया उनका सेलेक्शन हो जाएगा बाकि आप लोग शाम मेनद करते हैं बुद्धी मान भी हैं लेकिन उनको सेलेक्शन नहीं होगा मैं इसलिए आया हूँ थांकियो उन्गल थांकियो सो मच्छ आप मतलब मैं 80 साल का हूँ वहिया भारत है भी इलेक्ट्रिकल से रिटायर हुआ 15 साल पहले अब भी पढ़ा रहा हूँ उन्हीं कामों में लगा रहता हूँ आपको कुछ आइडिया नहीं है क्या होने वाला है जो प्रिक्ट्र देके आ रहा हूँ उत्तरा खंट ट्रास्दी पर एल्ड इंजिनेरिंग कालेज मुझफर नगर आच लाख लोग उत्तरा चंद छोड़ चुके है नेपाली मजदूर उंगली काट के लेगे रिंग के चक्कर में आपने वीडियो देखे होंगे एक एक मिनट में मकान गिरते आने वाले समय में उत्तरा खंट डी पॉपुलेट होगा लिमाचल परदेश डी पॉपुलेट होगा लाख ओं लाख आपके रिष्टेदार बंगला देश से आएंगे उनका एरिया डूप जाएगा चाइना उनको गुसने नहीं देगा मैं असी की बात नहीं कर रहा हूँ मालदी पाइलेन के आठ टापू डूप चुके हैं तीन लाख लोगों ने माइगरेशन को अप्लाई कर दिया है आप गुर्वान चलिए 40,000 इल्लीगल बंगला देशी मेट सर्वेंट हैं नाम रख लिएं गीता, सीता, रीता, अनीता, विदे, बिंदी यह हमारा देश है की धरमशाला है 30% आसा माकूपाय कलिया बंगला देशियों ने आपको जागरूप होना पड़ेगा अंकल जी युवाओं के लिए युवाओं के लिए आप थड़े हो अपनी बात रखो आगे आप ही नया भारत हो, बाकी सब नया भारत नहीं है आप को इस देश को आगे उठाना है हम सब से पीछे हैं हर्फियर में जो यो कहते हैं चाइना से है, लक्षमी जी चाइना से है, गनेज जी चाइना से है, ओली की तुछकारी चाइना से है दिवाली की लड़ चाइना से है, लक्षा बंदन की राती चाइना से है वही हमारे बच्चे पांद रहेंगे, सर्दार जी बैठे देशर्मा जी खाली बच्चे पैदा परेड़ेंगे। जबे को जो इतनी एज में भी बरसजार के खिलाफ लड़ रहे हैं और आज से ही लड़ रहे हैं, बहुत पहले से लड़ रहे हैं जैसे कि आप देख रहे हैं, आपने गलों में लिस्टे के घूंद रहे हैं बहुत सारी कुचोगी And, hats off you uncle! Thank you so much uncle!